हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू मैं चानल तो आज मैं फिर से एक ने आरे वीडियो लेकर के आई हूँ जो है हेडन सोल्डर अंटी डैंडरफ सैंपू, अंटी हैर फॉल तो ये हेडन सोल्डर का सैंपू है, काफी पॉपुलर सैंपू है क्योंकि ये दावा करती है कि ये डैंडरफ को बालो से रिमूव करेगा और इसके बहुत सारे वेरियंट्स आते हैं मार्केट में और उनमें से ये हैं मेरे पास अंटी हैर फॉल सैंपू और जैसे कि हम सब जानते हैं कि हैर फॉल बस एक ही रीजन से होती है अगर आपके बालो में बहुत जादा डैंडरफ है तो अगर डैंडरफ नहीं है तो हैर फॉल नहीं होती है डैंडरफ पसीने के वज़े से आ जाती है अगर आपके सकल्प गंदे हैं या फिर बाल गंदे हैं तो डैंडरफ हो जाती है तो ये shampoo दोनों में काम करती है, dandruff को remove करती है, scalp से और hair fall होने से भी बचाती है, साथी साथ ये हमारे hair scalp को अच्छे से deeply clean करती है तो अगर आप कोई अच्छा anti dandruff shampoo या hair fall shampoo ढून रहे हैं, तो ये perfect shampoo होगा आपके लिए, तो अब इसकी basic details देख लेते हैं, इसकी price है 450 रूपीज और quantity है 675 ml की, तो काफी affordable price है, इसे कोई भी effort कर सकता है और इसे आप 36 months तक use कर सकते हैं, और ये बहुत सारे sizes में available है, छोटे बरे size में या saces में भी ये आती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारा कुछ detail में दिया हुआ है, इसके claim इस action formula cleaners, nourish and protects your scalp, so you can stay up to 100% dandruff free and get that beautiful hair, you crave visible flake only with regular use तो ये हमारे scalp को अच्छे से clean करेगा, nourish करेगा और protect करेगा dandruff से अगर आप regular use करते हैं तो, और यहाँ पर इसे कैसे use करना है, वो दिया गया है इसके cousin, और इसके ingredients, जो भी कुछ मिला हुआ है इसमें, सारा कुछ mention है, आप देख सकते हैं तो अगर इसकी packaging की बात करें, तो काफी अच्छी packaging है, steady packaging की गई है और यहाँ से ये sample निकलेगा, अगर आप ऐसे प्रेस करेंगे तो तो अब यह देखें, इसकी texture, creamy smooth C है, cream color की है, pure white नहीं है और consistency काफी थीक है, running नहीं है और fragrance भी काफी अच्छी है, मुझे अच्छी लगी light सी fragrance है, तो इसे आप week में 2-3 times use कर सकते हैं उसे जादा use नहीं करना है, क्यूंकि ये mild shampoo नहीं है अगर मैं अपने experience बताऊं, तो इसे मैं अभी regular basis पे use कर रही हूँ और ये काफी हद तक मेरे बालों से dandruff को remove किया है और hair fall भी थोड़ा कम हुआ है मैं ये नहीं बोलूँगी कि अब hair fall नहीं होती है होती है बट पहले से कम होती है ये shampoo slowly work करता है, तुरंट से result नहीं देता है अगर आप regular basis पे use करते हैं, तो अच्छा result देगा तो overall ये product काफी अच्छा है price ठीक है quantity के हिसाब से तो ये था मेरा review ये product को लेकर I hope कि मेरा review पसंद आया होगा और अगर आपको मेरा review पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक करें share करें और प्लीज मेरे channel को subscribe करना ना भूले और जो नीचे आपको rate color का subscribe दिख रहा है उस पर जरूर क्लिक करें और जो bell बटन है उसे भी जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी आने वाली कोई वीडियो जैसे में अप्लोट करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तब तक ये लिए thank you for watching मिलतों में नेक्स्ट वीडियो पे take care bye bye